नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Fantasy Gully के यूट्यूब चैनल में। बांग्लादेश बनाम Afghanistan सबसे पहले है वनडे इंटरनेशनल सीरीज। पहले ओडीआई के लिए इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा इस मैच के लिए अल्टीमेट फैंटेसी एनालिसिस। उसमें इंक्लूडेड होगी ये तीन चीजें। सबसे पहली बात कि जो आपके चट्टोग्राम में जो स्टेडियम है उसकी पिचिंग कंडीशंस कैसे होने वाली है, वो पहली बात। दूसरी बात कि आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी कैसी रहनी चाहिए, और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके captain, vice captain, top picks इस मैच के लिए कौन हो सकते हैं, वो सारा सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। देखिए वनडे इंटरनेशनल जो फॉर्मेट है उसमें भी आपको स्विच करना पड़ेगा, क्योंकि अभी फिलहाल आप ज्यादातर टी ट्वेंटी आई ज्यादा खेल रहे थे, ट्वेंटी ट्वेंटी ज्यादा खेल रहे थे, टेस्ट मैचेस एक दो हमने इसी चैनल पे डिस्कस किया है, लेकिन वनडे इंटरनेशनल की जो परिभाषा है वो थोड़ी सी अलग है। Fantasy cricket की परिभाषा सुधारने के लिए और आसान करने के लिए ही Fantasy Gully बनी है, इसीलिए प्लीज आपने अगर हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो देखिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रहेगा जहां पे आप जाके वो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Download the Fantasy Gully mobile app right now. दूसरी बात है कि आपको जो इस चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे जो इतना सारा सब कुछ Fantasy cricket का ज्ञान मिल रहा है, जिसको करने के लिए बहुत मेहनत लगती है, सिर्फ मेरी नहीं, कार्तिक की नहीं, पूरी टीम की, Fantasy Gully टीम की मेहनत लगती है, तो उस मेहनत को सराहना करने के लिए प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर दबाए, ताकि जब भी हम कोई ये मेहनत भरा एनालिसिस आपको करके दे तो आपको वो नोटिफाई कर दिया जाएगा। बस इतनी सी बात है। अब चालू करते हैं बांग्लादेश बनाम Afghanistan first one day international के लिए ये है ultimate fantasy analysis. Here we go. Welcome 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 to the Fantasy Gully show once again. मेरा नाम है बाबशीष। बात हो रही है ओडीआईज के बारे में। बांग्लादेश खेलेगी Afghanistan के साथ, पहला मैच होगा। चौटोग्राम में अभी तक Afghanistan ने एक भी मैच नहीं खेला है, इसीलिए हम ये you know आपको एग्जैक्टली तो नहीं बता सकते कि कौन से प्लेयर्स वहां के सूट करेंगे, लेकिन मैं आपको ओवरऑल आइडिया दे देता हूं कि यहां पे आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखिए जो 20 मैचेस, 20 ओडीआईज यहां पे खेले गए हैं ना, वहां पे उनमें से कुछ 13 हैं जो बॉलिंग फर्स्ट की टीम ने जीता है। और वो इसलिए होता है क्योंकि देखिए this part of the world, अगर मैं चौटोग्राम की बात कर रहा हूं तो वहां पे ड्यू जरूर आ जाता है, लेकिन इस ये जो मैच खेला जा रहा है ये 10:30 एएम स्टार्ट है यार, तो जब अगर सुबह का मैच ही हो जाता है तो ड्यू का तो चांस ही नहीं है।
ठीक है, तो आपको उसका टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहाँ पे मैं बताऊं आपको तो 220, 212, 220 ऐसे ही कुछ है यहाँ पे, ज्यादा नहीं है। ज्यादा इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे जिम्बाब्वे काफी मैचेस खेली है और वो ज्यादा रन्स बनाते भी नहीं है, और दूसरी बाकी टीमों ने मतलब प्रोमिनेंट टीम्स ने उतने ज्यादा मैचेस यहाँ पे खेले नहीं है। तो ये आप नहीं बोल सकते कि यहाँ पे रन्स नहीं बनते, रन्स जरूर बनते हैं, लेकिन क्योंकि आपको यहाँ पे स्पिन का भी थोड़ा सा नजर आएगा, टर्न दिखेगा आपको, नया बॉल हल्का सा मूव करेगा, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आपको इनफ बॉलर चाहिए अपने टीम में और उस हिसाब से आपको एक बैलेंस बैटिंग लाइनअप चाहिए कि अगर यहाँ पे 260 280 का भी गेम होता है तो आपके पास बल्लेबाज हो। तो ये मोटा मोटी हो गया पिच एंड कंडीशंस। मेरे हिसाब से at this point of time it's a balance pitch. दूसरी बात करते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी कैसी रहनी चाहिए। देखिए, पहला मैच है इस सीरीज का, आप देख रहे हैं कि नया कोच भी, नया एक इंटरिम हेड कोच भी आया है Afghanistan के लिए, तो strategy, Stuart Law by the way वो कोच है, तो स्ट्रैटेजी भी उतना क्लियर नहीं है। मैं कहूंगा यहाँ पे आप लो इन्वेस्टमेंट के साथ जाएं, ज्यादा से ज्यादा सेफ टीम खिलाएं तो क्या फायदा है, अच्छा है। जैसे ये सीरीज आगे बढ़ता है ना, आप फिर मीडियम टू हाई जा सकते हैं, यहाँ पे आप लो इन्वेस्टमेंट के साथ जाएं, ये मेरा मानना है, तो आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी भी क्लियर हो गई। अब देख लेते हैं क्विकली कि आपके टॉप पिक्स कौन हो सकते हैं और आपके कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस कौन है। पहला नाम आपकी स्क्रीन पे है विकेट कीपर ऑप्शन मुशफिकुर रहीम, जो शायद एक माइलस्टोन से काफी करीब हैं। आई थिंक कुछ 80 रन और चाहिए इनको इंटरनेशनल क्रिकेट में 13,000 रन करने के लिए, जो कि बहुत बड़ी बात है और बड़े दिनों से ये खेलते आ रहे हैं Bangladesh के लिए। इनके पास वो एक्सपीरियंस है, जिस नंबर पे Ballebaazi करते हैं वहां पे ज्यादा सीम होता है, ना तो स्पिन पकड़ता है। तो मेरे ख्याल से मुशफिकुर रहीम बहुत सेफ पिक है। इनफैक्ट जब ये कोई भी श्रृंखला खेलते हैं ना, उनके शुरुआती जो मैचेस हैं बहुत प्रोमिनेंटली अच्छा खेलते हैं, क्योंकि सबको लगता है ये तो क्या है, मतलब थोड़े बहुत शॉट्स खेलेंगे आउट हो जाएंगे, लेकिन ये लंबे प्लेयर हैं, ये जब भी टिकते हैं तो बड़ा स्कोर करते हैं। मेरे हिसाब से तो ये बेहतरीन पिक है डेफिनेटली। दूसरे यहाँ पे कीपिंग ऑप्शन आ रहे हैं रहमानुल्लाह गुरबाज का, जिन्होंने ये चैनल देखा होगा जब से गुरबाज को Afghanistan में मौका नहीं मिला था और ये श्रीलंकन प्रीमियर लीग में खेल रहे थे, तब से इसी चैनल पे हमने प्रेडिक्शन किया था कि ये रहमानुल्लाह गुरबाज एक प्लेयर है कि आपको देखना पड़ेगा। और अब देखिए, अब ये नेशनल टीम के लिए जरूर है, हाई एक्स फैक्टर वाले प्लेयर हैं, इसीलिए जब इनका दिन होगा बड़े रन कर देंगे। लेकिन वैसे भी मुझे तो बड़ा पसंद आता है इनका टैलेंट और मुझे लगता है एक बड़ा नॉक खेलने वाले हैं इस पर्टिकुलर सीरीज में, इनके साथ जरूर परसिस्ट करूंगा मैं। Ballebaazi के ऑप्शन में तमीम इकबाल का नाम जरूर आ रहा है। बीच में सुनने को आया मिला ये था कि ये खेलने नहीं वाले हैं ये वनडे इंटरनेशनल का फॉर्मेट, लेकिन कुछ हुआ होगा। अभी देखिए ये जो बांग्लादेश प्रीमियर लीग की जो टीम ऑफ द टूर्नामेंट थी वहां पे भी फीचर किया था इन्होंने, क्योंकि इनके पास क्लास है, बहुत अच्छी क्लास है। और इनका वही है यार, ये अगर थोड़ा सा मूविंग बॉल जो नया बॉल रहेगा अगर ये खेल लेते हैं तो ये सौ ही मारेंगे। इनके पास वो एबिलिटी है कि बड़ा नॉक ही खेलते हैं फिर ये, तो होपफुली ये आपको पॉइंट्स बना के दें। दूसरे बल्लेबाज यहाँ पे आ रहे हैं हशमतुल्लाह शाहिदी का। देखिए उनके बैच के आ, साथ वो एक आपको फायर इमोजी नजर आ रहा है, जिसका मतलब यह है कि ये फॉर्म में जरूर हैं, low to medium X factor वाले प्लेयर हैं, इसलिए इनके साथ आप ट्रस्ट जरूर कर सकते हैं शाहिदी के साथ। तीसरे बल्लेबाज यहाँ पे नजर आ रहे हैं रहमत शाह का, जो टेक्निकली बहुत करेक्ट हैं, टेम्परामेंट इनका अच्छा है, बिग मैच प्लेयर हैं, पहला गेम है सीरीज का। रहमत शाह सोचेंगे कि यहाँ पे ये आपको पॉइंट्स बना के जरूर दें। ये तीन बल्लेबाज हो गए आपके पास, एक ही ऑलराउंडर का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन मैं आपको बाकी बता दूंगा, वो है शाकिबुल हसन, जो कि ऑफ कोर्स मतलब नो सरप्राइज एट ऑल, इनके पास वो टैलेंट वो एबिलिटी जरूर है। इनफैक्ट इस पर्टिकुलर ग्राउंड में इनके सबसे ज्यादा विकेट्स हैं, जो कि again not a surprise because इन्होंने यहाँ पे बहुत सारे मैचेस खेले और उन मैचेस में अच्छा परफॉर्म किया है। ये नहीं कि बस खेलते रहते हैं, क्योंकि ये उनका perhaps perhaps the best Bangladeshi cricketer to have played international cricket ever, वो तो आप फर्म बिलीफ ही करेंगे। और बॉलिंग के साथ आपको डेफिनेटली पॉइंट्स देंगे, बैटिंग में थोड़ा ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं तो अगर टिक गए तो बड़े पॉइंट्स दे सकते हैं। ये एक ऑलराउंडर यहाँ पे नजर आ रहा है। मैं आपको दूसरा ऑलराउंडर यहाँ पे एडिट टीम पे जाके बता तो देता हूं डेफिनेटली। देखिए दूसरे ऑलराउंडर का नाम मैं यहाँ पे जरूर लेना चाहूंगा, वो है मोहम्मद नबी का। अगर टीम बैलेंस के साथ, क्रेडिट के साथ मोहम्मद नबी आपको मिल रहे हैं तो मोहम्मद नबी आप जरूर रख लें, क्योंकि देखिए रिसेंट जो पाकिस्तान सुपर लीग मैंने देखी थी ना, वहां पे भी ये थोड़ा ऊपर बल्लेबाजी कर रहे थे, तो यू नेवर नो कि अफगानिस्तान शायद उनसे वही चीज करवा ले। और बॉलिंग आपको पता ही है कि कितना कंट्रोल दिखाते हैं। वैसे भी इसी चैनल पे मैंने आपको बार बार बताया कि जो राइट आर्म ऑफ स्पिनर्स हैं, अगर वो आपको अपनी फैंटेसी टीम में लेने का जगह आपको मिल रहा है तो ले ले, क्योंकि players are not playing that skill well, तो हो सकता है नबी को भी विकेटें मिल जाए। तो ये दो ऑलराउंडर्स के साथ मैं जरूर परसिस्ट करूंगा। अगर बॉलर्स के बारे में बात करें तो आपकी सेफ टीम में बहुत बॉलर्स नजर आ रहे हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ पे विकेटें गिरती रहती है। राशिद खान पहले बॉलर नजर आ रहे हैं, which is not a surprise at all, क्योंकि देखिए पाकिस्तान सुपर लीग में भी अच्छे फॉर्म में थे, यहाँ पे जब आए हैं अफगानिस्तान के लिए तो इनको क्या है कि ज्यादा you know conditioning की जरूरत नहीं है। अभी पूरी अफगानिस्तान टीम जो है वो एक कंडीशनिंग कैंप कर रही है बांग्लादेश में, तो वो विकेटें कैसी है। और इनके पास, राशिद खान के पास ना वैरायटी ऑफ लेग ब्रेक्स है।
मतलब बॉलर्स के पास क्या रहता है कि एक लेग ब्रेक, एक गुगली, नहीं नहीं नहीं, इनके पास कुछ पांच छह तरीके के लेग ब्रेक ही हैं और जो कि वो पिच और उसकी स्पीड और स्पिन के हिसाब से वो चेंज करते रहते हैं। तो ये बॉलर अडेप्ट कर लेगा नो मैटर व्हाट कंडीशंस, इनके साथ तो डेफिनेटली मैं परसिस्ट करूंगा। ये मेरे बॉलिंग ऑप्शन हो गए। दूसरे बॉलर है मुस्तफिजुर रहमान जो कि पावर प्ले में गेंदबाजी करेंगे और वहां पे एक मैचअप जरूर देखने को मिलेगा बांग्लादेशी ओपनर्स वर्सेस मुजीबुर रहमान की। क्या रहती है उनकी स्ट्रैटेजी? अगर ये नया बॉल तेज तेज डंडों पे कर रहे हैं तो क्या ये सफलता इनको मिलेगी? At this point of time मुझे लगता है मिलेगी, इसीलिए ये मैं आपको इनका नाम सजेस्ट कर रहा हूं। दूसरे हैं बांग्लादेश की तरफ से जो एम रहमान है, मुस्तफिजुर रहमान, जिनको जिनका ये जो ऑक्शन भी बड़ा अच्छा गया और ये वही आपको प्रोवाइड करते हैं। ऑन स्लाइटली स्लो पिचेस इनके कटर जो है वो बहुत you know तकलीफ में देंगे बल्लेबाज को। नया बॉल भी अगर सीम होता है तो उनमें वो एबिलिटी जरूर है। तो ओवरऑल पैकेज है as a bowler Mustafizur Rahman. तीसरे बॉलर यहाँ पे नजर आ रहे हैं शरीफुल इस्लाम का, जिन्होंने देखिए जिम्बाब्वे के अगेंस्ट 108 पॉइंट दिए थे। यॉर्कर बड़ा अच्छा डालते हैं और जो ऊपर जब पिच करते हैं ना तो आप विकेट लेने के बड़ा चांसेस आप बढ़ा देते हैं। देखिए थोड़े हाई एक्सपेक्टर वाले प्लेयर हैं, इनके साथ आप परसिस्ट जरूर कर सकते हैं। और अब देखिए इबादत हुसैन का नाम जरूर आ गया है उनके वनडे इंटरनेशनल सेटअप में, अभी कॉल अप हुआ है इनका। टेस्ट मैचेस में बेहतरीन परफॉर्मेंस की थी इन्होंने न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। इन कंडीशंस में इनको सूट जरूर करेगा। थोड़ा अगर गेंद रिवर्स हुआ ना तो वहां पे इबादत हुसैन बड़ा तकलीफ देंगे आपको। लेकिन ये तो आपके सेफ टीम के पिक्स हो गए, मैं आपको थोड़े बहुत डिफरेंशियल पिक्स बता ही देता हूं। मैं सोच रहा हूं कि आपको जो है एक और पेसर अगर बांग्लादेश की तरफ से जो भी टीम वो लोग खिलाएं, आपको मैं एनफ ऑप्शंस तो दे ही दूं। जैसे कि मैं आपको बता सकता हूं आपके पास तास्किन अहमद का ऑप्शन जरूर आएगा अगर ये खेलते हैं तो। तो तास्किन अहमद देखिए बड़े निपी बॉलर है, पेस अच्छा है इनका, स्विंग दोनों तरफ करेंगे, क्रीज अच्छा यूज करेंगे, अग्रेसिव बॉलर हैं। अगर ये खेलते हैं तो एज अ डिफरेंशियल पिक मैं इनके साथ डेफिनेटली परसिस्ट कर सकता हूं। और अगर मैं बात करूं Afghanistan की तरफ से तो मैंने आपको ऑलरेडी बॉलर्स तो बता दिए हैं। और अगर डिफरेंशियल पिक अगर देखिए बांग्लादेश की तरफ से ही एक और ऑलराउंडर का ऑप्शन आपके पास मिलता है, वो है मेहदी हसन का। जो मैंने सेम लॉजिक आपको मोहम्मद नबी का बताया, वो सेम लॉजिक मेहदी हसन का भी है। और वो लॉजिक है कि यहाँ पे ये ऑफ स्पिन अच्छा डालेंगे और बल्लेबाजी तो कर ही सकते हैं, उस हिसाब से ये मेरे दोनों डिफरेंशियल पिक जरूर हो सकते हैं।
अब देखिए क्विकली मैं आपको बता देता हूं कि आपके कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस कौन हो सकते हैं इस पर्टिकुलर मैच के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन अगर मैं आपको लिस्ट बताऊं तो सबसे पहला नाम शाकिब अल हसन का आ रहा है, क्योंकि देखिए बॉल और बैट के साथ 10 ओवर तो ये कर ही लेते हैं बॉल के साथ, बैटिंग में ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं तो पॉइंट्स देंगे। राशिद खान क्योंकि इनको ज्यादा टाइम नहीं लगता अडेप्ट करने के लिए, ये कहीं पे भी आके शुरू हो जाते हैं ये स्ट्रेट अवे, तो राशिद खान है आपके पास। मुशफिकुर रहीम इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इनका रिकॉर्ड जो है यहाँ पे अच्छा है, दूसरी बात है कि वेरिएशंस अच्छा डालेंगे, उस हिसाब से ये आपको पॉइंट्स देंगे। तमीम इकबाल क्योंकि लेजेंडरी प्लेयर हैं, इनको जैसा मैंने कहा ये अगर पहला हाफ खेल लेते हैं ना, फिर ये खराब शॉट खेलेंगे तभी आउट होंगे, इनको आउट करना बड़ा मुश्किल है, और स्पिन के अगेंस्ट मैनेज तो कर लेते हैं ये डेफिनेटली। तो ये तमीम इकबाल हो गए। और रहमानुल्लाह गुरबाज क्योंकि नए अपकमिंग टैलेंट है, फिर भी थोड़े से medium risk high risk player हैं, यहाँ पे आप अपनी ग्रैंड लीग में टीम बना रहे हैं तो वो एक मल्टीप्लायर ऑप्शन हो जाते हैं। ये आपके कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस हो गए इस मैच के लिए। मल्टीप्लायर ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं, पिच एंड कंडीशंस के बारे में आपको क्लैरिटी दे दी गई है। करना अब ये है, देखिए सुबह का गेम है, जैसे ही आपको टॉस हो जाता है आपको करना ये सीधा भागना है, भागना एक्चुअली नहीं पड़ेगा अगर आपने हमारे आपके फोन में अगर हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लिया है तो। देखिए मोबाइल ऐप ने आप, अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत आसान है। क्या है कि वहीं पे आपको सारा सब कुछ मिल जाएगा, टीम्स भी मिल जाएगी और जो है कॉन्टेस्ट भी आपको मिल जाएंगे। तो बस इतनी सी बात है कि डाउनलोड कर दे ऐप और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारे वेबसाइट पे भी जाएंगे तो आपको सेम ट्रीटमेंट मिलेगा। हम काफी you know आपको वेलकमिंग है। अगर आपकी Fantasy Cricket की स्ट्रेटजी कुछ भी हो, आप बोलेंगे कि नहीं मैं सेफ टीम खिलाना चाहता हूँ, चलो भैया सेफ टीम ले लो। आप बोलेंगे नहीं थोड़ा यहाँ पे हाई रिस्क खिलाना चाहते हैं, चलो भैया ले लो। आप बोलेंगे बैटिंग फोकस है, चलो भैया ले लो। कुछ भी चाहिए आपको वहीं पे मिल जाता है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको ऐप का लिंक जरूर मिल जाएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसे वीडियोस हम यहाँ पे बनाते रहते हैं। आपके लिए मैं बनाता हूँ, कार्तिक भी बनाते हैं आपके लिए, और पूरी टीम जो है बहुत मेहनत करती है। उसी मेहनत के कारण ही है आपकी जो विनिंग्स है आप हमारे साथ शेयर करें, कमेंट्स में हमारे साथ बात करते रहिए। इस पूरे सीरीज में हम आपके साथ जुड़े रहने की कोशिश करेंगे। Until next time we meet, from Babashish and the entire Fantasy Gully team, bye bye.